हेलो दोस्तों, नमस्ते। My Universe Tarot में आप सबका स्वागत करती हूँ। Radhe Radhe. My soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। यार आज का अभी का जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ यह है रेत की भविष्यवाणी, आपके पार्टनर की फीलिंग्स, उनके मन में क्या है आपके लिए। चलिए रिलैक्स हो जाइए, इंटेंशन सही रखिए और पॉजिटिव रहें। आप जिनसे प्यार करते हो उनको मन ही मन में सोचिए, उनको फील कीजिए और उनको याद कीजिए। कलेक्टिव रीडिंग है, सारे साइन के लोग देख सकते हैं, मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड सबके लिए है। तो वीडियो आपसे जितना रेजोनेट करता है उतना लेना है और बाकी को जाने देना है। रिलैक्स हो जाइए, इंटेंशन सही रखें। चलिए, राधे राधे, राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे राधे राधे। चलिए पहले ओम चैंटिंग, पीस और शांति बैलेंस के लिए, इंट्यूशन स्ट्रॉन्ग करने के लिए, अपनी हीलिंग करने के लिए, गॉड से बात करने के लिए, अपनी पावर में आने के लिए और कुछ सोच समझकर स्ट्रॉन्ग डिसीजन लेने के लिए। और अगर आपका इंट्यूशन स्ट्रांग होता है तो आप स्ट्रॉन्ग डिसीजन के साथ साथ आप लाइफ में बहुत कुछ अचीव भी करते हो। तो इससे इंट्यूशन स्ट्रांग होता है, पीस और शांति बैलेंस मिलता है। तो ओम चैंटिंग और ओम नमः शिवाय का जाप अवश्य करें। स्वास्तिक सुख और शांति समृद्धि के लिए, ठीक है, सुख और शांति समृद्धि के लिए, तरक्की के लिए और बरकत के लिए, ठीक है। हम स्वास्तिक बनाते हैं तो स्वास्तिक जरूर बनाएं, और चाहे वो मेन डोर हो या आपके घर का टेम्पल हो, या फिर आपको लगता है कि वहाँ पे कुछ निगेटिविटी है, कुछ ऐसे थॉट्स आ रहे हैं जहाँ आपको अच्छी वाइब्स नहीं आ रही है, ठीक है, तो वहाँ पे आप स्वास्तिक बना सकते हो, ठीक है। तो स्वास्तिक बनाना बहुत ही ज़रूरी है। चलिए देखती हूँ उनके मन में क्या है आपके लिए। कांटेक्ट में हो, नो कांटेक्ट में हो, सेपरेशन में हो, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है, एक सोल लवर हो, सोलमेट हो, हस्बैंड हो, वाइफ हो, क्रश हो, जिनके लिए भी वीडियो देख रहे हो थोड़ा सा ध्यान से और उनके बारे में सोचिए, क्योंकि ये कलेक्टिव रीडिंग है, ठीक है। डिवाइन गाइड करें, शक्ति गाइड करें, राधा रानी गाइड करें।
देखिए डियर, यहाँ पे जो इनकी फीलिंग्स है आपको लेकर, आपके लिए अंदर ही अंदर इनको ट्रू फीलिंग्स बहुत स्ट्रांग है, लेकिन इनकी उम्मीदें टूट चुकी हैं। कुछ ऐसे थॉट्स हैं, या फिर आपसे हो या फैमिली से हो या सिचुएशन के अनुसार, क्योंकि कुछ उम्मीदें कुछ ना कुछ इनको आपसे भी थी, फैमिली से भी थी, पेरेंट्स से भी थी, और कुछ समय के साथ भी कुछ ऐसी एनर्जियाँ हैं जो उन्हें सपोर्ट नहीं कर रही हैं। ठीक है, ये पर्सन कुछ ना कुछ आपको लेकर सोच रहे हैं जो कि ये फ्यूचर से रिलेटेड है। ठीक है, ये पर्सन जो कुछ भी सोच रहे हैं इस वक्त, ये फ्यूचर से रिलेटेड है, लेकिन इस पर्सन को ऐसा लग रहा है कि इस रिश्ते में ना पहले भी बहुत सारी उम्मीदें थी, लेकिन इस वक्त इनके मन में कभी इस रिश्ते को लेकर जितना ये पास्ट में उम्मीदें थी, लेकिन करेंट सिचुएशन में इनकी एनर्जी में जो है ना कि शायद कहीं इनकी उम्मीदें टूट ना जाए, इनके सपने टूट ना जाए। अगर ये अब तक आपके बारे में बिल्कुल नहीं सोच रहे थे, आपको इग्नोर कर रहे थे, डिस्टेंस मेंटेन कर रहे थे, लेकिन अब धीरे धीरे ये आपके तरफ खींचे चले आ रहे हैं। लेकिन इस पर्सन को ऐसा भी लग रहा है जिंदगी आसान नहीं होती है कि बहुत अचानक से ये कोई डिसीजन ले लें। ये कहना चाहते हैं जिंदगी आसान नहीं है जो एकदम से ये डिसीजन ले लें। इन्हें भी सोचना होगा, समझना होगा, क्योंकि आपके पार्टनर के ऊपर बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ठीक है, ये खुद को और स्ट्रांग बनाना चाहते हैं, लेकिन ये कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इनके जैसे होता ना डियर, आपको लेकर, रिश्ते को लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर उम्मीदें बहुत थी, लेकिन किसी न किसी वजह से इनकी उम्मीदें टूटती हुई नजर आ रही है। कुछ व्यूअर्स यहाँ पे, कुछ व्यूअर्स आपकी एनर्जी है कि आप में थोड़ा देखिए स्वाभिमान है, लेकिन उनको लग रहा है कि आप में ईगो आया, अभिमान बढ़ चुका है। आपका सामना तो करना चाहते हैं बट ये कर नहीं पा रहे हैं। आप काफ़ी स्ट्रांग हो गए हो, आप आजकल जवाब भी देते हो, आप उन्हें इग्नोर भी करते हो, आप ऑनलाइन भी रहते हो। आपके मन का जो डर है, जो रिस्पेक्ट है इनके प्रति ख़त्म हो गया है। ठीक है, ऐसा वो सोच रहे हैं, लेकिन उन्हें अफसोस हो रहा है कि अगर इन्होंने कुछ गलतियां की है तो सही है, लेकिन इतनी भी मुझसे गलतियां नहीं हुई है कि तुम मुझे इग्नोर करो।
ये पर्सन आपके साथ कुछ अच्छा बिहेव नहीं किया है। ये मेल और फीमेल दोनों हो सकते हैं। देखिए, इन्होंने कहीं ना कहीं आपका दिल तोड़ा है, लेकिन डिसीजन में ये बहुत पीछे रहते हैं। और कुछ वर्ष आपके पार्टनर ने, इन्होंने अगर आपका दिल तोड़ा है तो ये पर्सन को कहीं ना कहीं गिल्ट है, मन में डर है, लेकिन चाहत है कि जो भी अगर आप उनकी नीड है आपसे, हाँ आपसे नीड बहुत है फिजिकली और फाइनेंशियली, और इनकी हीलिंग आप करते हो। देखिए, कहा जाए तो आपको छोड़ना भी नहीं चाहते, ना ही वो जोर से आपको पकड़ कर रख रहे हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे है कि सपने तो कुछ है फ्यूचर को लेकर, वो डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं। कुछ ऐसी बातें हैं जो वो डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं आपको लेकर, इस रिश्ते को लेकर। लेकिन यहाँ पे जो एनर्जी है कुछ फ्यूचर को लेकर ये सोच जरूर रहे हैं आपको लेकर और फ्यूचर को लेकर, ये प्लानिंग है। लेकिन इनको इस वक्त ऐसा लग रहा है कि शायद अगर आपसे बात कर ली जाए, अगर आप उनसे बात कर लो, मुलाकात हो जाए, रीयूनियन हो जाए, तो सब सही हो सकता है। हो सकता है व्यूअर्स, आपको हर हाल में जस्टिस चाहिए, न्याय चाहिए, या फिर उनका साथ चाहिए। लेकिन ये पर्सन पुरानी बातों को याद काफी करते रह रहे हैं आजकल, बहुत याद कर रहे हैं, याद अभी भी कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे कुछ व्यूअर्स ऐसे भी हैं कि आपके partner true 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 यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है कि आपके पार्टनर आपसे शादी और फैमिली चाहते हैं। हो सकता है बिल्कुल आप लोग अनमैरिड हो, दोनों अनमैरिड हो सकते हो, दोनों सिंगल हो सकते हो, लेकिन ये पर्सन आपके साथ, जिसे कहा जाता है ना डियर, ख्यालों में रहना, यादों में रहना, तो यहाँ पे ट्रू एनर्जी दिखाई दे रही कि वो आपसे शादी करना चाहते हैं और आपके साथ फैमिली बनाना चाहते हैं। कुछ व्यूअर्स यहाँ पे हस्बैंड वाइफ भी हो यहाँ पे, जो आप दोनों में कहीं ना कहीं काफी गलत फहमियां हैं, फैमिली प्रॉब्लम्स या पेरेंट्स इशू हैं। अगर ये आपसे डिस्टेंस मेंटेन कर रहे हैं, अगर हस्बैंड वाइफ हो, या एक छत के नीचे हो या फिर अलग अलग हो, लेकिन आप दोनों के बीच में कोई तीसरा है, कुछ के लिए पेरेंट्स भी हैं, लेकिन यहाँ पे आपके पार्टनर अपनी फैमिली को, अपने बच्चे को याद जरूर कर रहे हैं और मिस कर रहे हैं, लेकिन ये स्टैंड लेने के लिए बहुत ज़्यादा डीपली सोच रहे हैं, क्योंकि कुछ वर्ष यहाँ पे डिवोर्स की एनर्जी है, ठीक है, यहाँ पे डिवोर्स की एनर्जी बहुत स्ट्रांग आ रहा है। चाहते तो नहीं है, लेकिन इन्हें मजबूर किया जा रहा है। पहले हस्बैंड वाइफ में बहुत एक दूसरे में प्यार था, रिस्पेक्ट था, आप उनके बिना नहीं, वो आपके बिना नहीं, उनके खाने से पीने पहनने लाइफ स्टाइल तक आप उन्हें केयर करते थे, उनके साथ घूमना, ट्रैवल पे जाना, आज वो मिस कर रहे हैं। लेकिन ये पर्सन कुछ ना कुछ सोच रहे हैं आपको लेकर, रिश्ते को लेकर और फ्यूचर को लेकर। ये एरिस, लियो एंड सैजिटेरियस, ठीक है, Aries, Leo and Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio, ठीक है, मेष, सिंह, धनु, मीन, कर्क और वृश्चिक, ये मुझे स्ट्रांग दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे टॉरस है, लिब्रा है, यानी वृषभ और तुला, ये यहाँ पे स्ट्रांग मुझे दिखाई दे रहे हैं ज़ोडिएक साइन। अगर आप अनमैरिड हो, अगर आप अनमैरिड हो तो ये पर्सन आपके साथ, अगर दोनों ही अनमैरिड हो, ठीक है, या फिर दोनों सिंगल हो, तो देखिए उनका सपना आपके साथ है और इनके ऊपर फैमिली का भी प्रेशर है और कुछ आपके ऊपर फैमिली का प्रेशर है मैरिज से रिलेटेड, या फिर आपके पर्सन आप आपसे शादी करने को डिसाइड करें, नहीं तो कहीं आपकी मैरिज फिक्स हो, हो सकती है। लेकिन आप बिल्कुल नहीं चाहते किसी और के साथ रिश्ता जोड़ना, क्योंकि लगेगा कि आपके साथ गलत हुआ है। आप नहीं चाहते हो कहीं और मैरिज करना, भले ही आप गुस्से में मूव ऑन करने की सोच रहे हो, बट आप चाह कर भी आप मूव ऑन नहीं कर पा रहे हो। लेकिन आपके पार्टनर बहुत कोशिश कर रहे हैं अपने फैमिली, अपने पेरेंट्स को मनाने की कि वो आपके फैमिली से बात करे, ठीक है। आपके पार्टनर कोशिश कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि वो हार मान रहे हैं, वो ऑफर भी करना चाहते हैं, आपके फैमिली पेरेंट्स से भी बात करना चाहते हैं, लेकिन ये पर्सन आपके साथ ही फ्यूचर देख रहे हैं। ये कोशिश कर रहे हैं मैनेज करने का, ये कुछ वक्त ले सकते हैं डियर, ये कुछ अगले कुछ महीनों का कुछ वक्त लेते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन ये आपको ऑफर करना चाहते हैं।
देखिए, कुछ भी हो, अगर आपके पार्टनर किसी और से दोस्ती है, रिलेशनशिप है, या कोई और है आपके पार्टनर के लाइफ में, लेकिन कहा जाए उनके दिल में आप ही हो। आपके पार्टनर को और भी दोस्त हैं व्यूअर्स, और भी दोस्त हैं, अच्छे दोस्त हैं, लेकिन आप उनके दिल में हो और आप उनके विश हो। ये जता नहीं सकते क्योंकि इनके ऊपर ईगो बहुत होता है। ईगो की वजह से आपको एक्सप्रेस नहीं कर पाते हैं और आपसे फाइट करते हैं। यहाँ पे कंपैरिजन भी हो रहा है, आपके पार्टनर कंपैरिजन भी करते हैं, इसलिए वो आपको चुन रहे हैं। एहसास है और इन्हें फर्क पड़ रहा है व्यूअर्स, आपके ना होने से, आपके ना होने से और आपको होने से इनके लाइफ में क्या सिचुएशन आया है और क्या ये झेल रहे हैं, इन्हें अनुभव हो रहा है। आपके पार्टनर को हो सकता है कुछ समय पहले बिजनेस में लॉस हुआ हो, इनके पार्टनर ने ही इनको धोखा किया और आपके पार्टनर से दोस्ती भी की, रिलेशनशिप भी बनाया। ये कुछ के लिए, सब के लिए नहीं है। यहाँ पे आपके पार्टनर किसी के साथ फ्रेंडशिप, बिजनेस, पार्टनरशिप पर काम किया, बिजनेस किया, जहाँ उनके लॉसेस भी हुए, फाइटिंग भी हुआ, लीगल इशू भी चल रहा और आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं उलझाया गया, फंसाया गया और कुछ वर्ष आपके पार्टनर रेयर के लिए, सबके लिए नहीं है, रेयर कम लोगों के लिए, आपके पार्टनर ने उनसे रिश्ता भी जोड़ा और रिलेशनशिप भी बनाया। लेकिन आज उम्मीदें, आशा टूट चुकी है और एक आशा की किरण आप हो। खुद को समझाना चाह रहे हैं, लेकिन समय कह रहा है सोचना है, समझना है और डिसीजन लेना है। ये काफी इगोइस्टिक इंसान है, अपने घमंड में चूर रहते हैं, अपनी पर्सनालिटी, अपने रुतबा, अच्छी जॉब, मतलब इनके इमेज हमेशा बनी रहे, इनके इमेज पे गाज नहीं गिरनी चाहिए। लेकिन कुछ व्यूअर्स आप लोग के लाइफ में कुछ समय पहले इस रिश्ते की शुरुआत तो हो चुकी है, लेकिन कुछ व्यूअर्स आप इनको समझ नहीं पा रहे हो, अभी भी नहीं। हो सकता है ऑन ऑफ हो, लेकिन इनके अंदर आने वाले टाइम में कुछ डिसीजन होगा, आने वाले टाइम में कुछ डिसीजन होगा, अपनी पावर में आना चाहेंगे, कुछ कॉम्प्रोमाइज भी करना चाहेंगे। लेकिन अगर व्यूअर्स कुछ प्रेशर इनके पेरेंट्स का भी है, ठीक है, ये काफी अपनी फीलिंग्स को कंट्रोल करते हैं। पछतावा होता है कि इन्होंने कुछ आपसे बातें भी छुपाई, लेकिन एक्सप्रेस करेंगे तो आपका दिल टूट जाएगा। तो जिस वजह से ये पर्सन के अंदर थोड़ा पछतावा भी है, गिल्ट भी है, क्योंकि इमोशंस को कंट्रोल बहुत कर रहे हैं। लेकिन हो सकता है कुछ वर्ष ऐसे भी आपके पार्टनर हैं जिनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है और वो बर्डन इन्हें दे रही है।
लेकिन यहाँ देखा जाए, अगर हार्ट टू हार्ट की बात की जाए, हार्ट टू हार्ट कन्वर्सेशन, मन ही मन में दिल ही दिल एक दूसरे के लिए प्यार बहुत है, रिस्पेक्ट बहुत है, लेकिन किसी में ईगो बहुत ज़्यादा है और किसी में गुस्सा ज़्यादा है। इमोशंस मीन्स में इमोशंस जो है किसी के पास उतनी नहीं दिखाई दे रही है, बस गुस्सा, ईगो, नाराजगी, लेकिन थोड़ा कॉम्प्रोमाइज। कुछ व्यूअर्स आप अपने पार्टनर से डर कर रह रहे हो, ठीक है, आपको लगता है ये बंदा आता है या जाता है, ये क्या चाहता है, आप कंफ्यूज्ड हो, आपको डर लगता है। ये सिर्फ आपको जैसे मन में होता है ना डियर, इग्नोर कीजिएगा, मैं बोल रही हूँ। आपको मन में कभी-कभी ऐसा भी लगता है, कुछ व्यूअर्स आपके मन में है कि ये सिर्फ बंदा या बंदी मेरे को इस्तेमाल करता है, मेरी एनर्जी लेने आता है, एनर्जी लेकर चला जाता है, अपनी फैमिली, अपने पेरेंट्स, अपने परिवार को देता है, अपने काम को देता है। लेकिन यहाँ पे कुछ व्यूअर्स आपके मन में ऐसी बातें आती हैं और आप रोक के कलप जाते हो अंदर से, आपका आत्मा रोता है और कहते हो आप मुझे न्याय चाहिए, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा। लेकिन कुछ व्यूअर्स आने वाले वक्त में आपके अंदर पावर बढ़ रही है, ठीक है, स्ट्रेंथ की एनर्जी, यहाँ पे लियो बहुत स्ट्रांग है, ठीक है, लियो एनर्जी बहुत स्ट्रांग है। तो कुछ व्यूअर्स आपके अंदर पावर आने वाली है, लेकिन रिलेशनशिप में थोड़ा बैलेंस चाहिए, है ना। कुछ व्यूअर्स आपके रिलेशनशिप में हमेशा उतार चढ़ाव हो रहा है, आपका गुस्सा आ जा रहा है या फिर आपके पार्टनर नाराज हो जा रहे हैं, बात बात पे आप दोनों में फाइटिंग होती है। तो कुछ समय तक आप लोग के, देखिए मुझे लग रहा है कि कुछ समय के बाद आपके अंदर स्ट्रेंथ आने वाली है। ये मुझे फायर एनर्जी की आ रही है। आप लोग के पार्टनर में एक बहुत ईगो है, एक चिड़चिड़ापन है, फाइटिंग है, बात पीछे हर बात पे आप लोग में फाइटिंग होती है। ये बहुत स्ट्रांग मुझे फायर एनर्जी दिख रहे हैं। लियो का बहुत स्ट्रांग है। अगर आपके पार्टनर या अर्थ साइन है, यानी मुझे यहाँ पे टॉरस यानी वृषभ और सिंह यानी लियो, ये मुझे बहुत स्ट्रांग दिखाई दे रहे हैं। आप दोनों की नहीं बनती। यहाँ पे अर्थ साइन और फायर साइन यानी लियो स्ट्रांग है, लेकिन इसमें एरिस लियो भी हैं और कैप्रिकॉर्न टॉरस वर्गो भी हैं। इनके दिल में प्यार है, लेकिन किसी न किसी वजह से आप लोग के बीच में ब्रेकअप होता है, फाइटिंग होती है, बहस होता है और निगेटिविटी आती है। मतलब एक दूसरे को समझते नहीं हो। लेकिन आपके पार्टनर जो भी सोच रहे हैं इस वक्त, वो आज नहीं, वो फ्यूचर के बारे में सोच रहे हैं। ये फ्यूचर की प्लानिंग कर रही हैं और वो आपके साथ आगे चलना चाहते हैं। आने वाले टाइम में ये किस तरह से आपसे सॉरी बोलेंगे, कैसे माफ़ी मांगेंगे, कैसे अपने ईगो को कम करेंगे और ऑन ऑफ क्यों इनको बंद करना है। मन में है कि इन्हें ऑन ऑफ भी बंद करना चाहिए।
लेकिन कुछ व्यूवर्स आप उन्हें कहीं ना कहीं वो प्यार नहीं दे पा रहे हो, ऐसा वो फील कर रहे हैं, अटेंशन नहीं दे पा रहे हो, और उन्हें लगता है कि कुछ लोग हैं जो आपको उनके खिलाफ कर रहे हैं। तो हो सकता है कि आपके पार्टनर के मन में थोड़ी गलतफहमियां भी है कि कोई है जो आपको एक दूसरे के खिलाफ कर रहा है व्यूअर्स। लेकिन यहाँ पे स्ट्रेंथ की एनर्जी आई, आप लोग के अंदर पावर बढ़ रहा है। ये फ्यूचर प्लानिंग जरूर कर रहे हैं, लेकिन आपके साथ में जो प्लान कर रहे हैं, आप उनके दिल में हो, आप उनके विश हो, लेकिन कुछ ना कुछ है जो आपसे शेयर नहीं कर रहे हैं, वो है फ्यूचर प्लानिंग आपको लेकर, लेकिन आपके साथ ही आगे ये देख रहे हैं। ये आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाएँगे आने वाले टाइम में, ठीक है। ये आने वाले टाइम में आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाएँगे व्यूअर्स, ठीक है। tarot से भी देख लेती हूँ, tarot में क्या आया है। यहाँ इन्फिनिटी का साइन आया है, ठीक है। एट नंबर इंपॉर्टेंट है, कॉल मैसेज करना चाह रहे हैं, आपसे बात करना चाह रहे हैं। हो सकता है ये बहुत जल्द आपसे कम्युनिकेट करें, अगर बातचीत नहीं हो रही है तो। कुछ लोग की तो बातचीत हो रही है, ठीक है। एम स्ट्रांग दिखाई दे रहे हैं, M U letters M U S A D R T F N B, ये मुझे लेटर्स दिखाई दे रहे हैं। एट नंबर और इन्फिनिटी भी बहुत स्ट्रांग है व्यूअर्स, ठीक है। बात करना चाहते हैं, ये तो उनकी फीलिंग्स है, उनकी डीप फीलिंग्स है जो आपके बारे में सोच रहे हैं, कुछ फ्यूचर प्लानिंग कर रहे हैं आपके लिए। अपने ईगो को कम तो करना चाह रहे हैं, नो डाउट, अपने ऊपर काबू करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कभी-कभी इनके मूड स्विंग्स हो रहे हैं, लेकिन उन्हें मिलना है, आपसे बात करना है, कुछ क्लियरिटी चाहिए आपको भी और उन्हें भी चाहिए, ठीक है। देखती हूँ, जस्ट प्लीज गाइड करिए। उनके लाइफ में कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा व्यूअर्स, ठीक है। इनके लिए इस वक्त करियर और फाइनेंस भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन वाह, प्यार करते हैं, पैशनेट एनर्जी है। ओ my God, ओहो क्या बात है। कितने भी आप फाइट करो भैया, मैं तो तुम्हारे पास बढ़ूंगा, आज नहीं तो कल। ये फ्यूचर नहीं है, ये आज है, ठीक है। ये फ्यूचर नहीं है, ये आज है। तो आज जिस एनर्जी में है आपके पार्टनर, the fool की एनर्जी में है। कहने का मतलब ये आपकी तरफ आना तो चाहते हैं, लेकिन इस वक्त सोच समझ कर डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए कि एनर्जी जो आई है, यहाँ पे भी सारे साइन हैं, कम ये नहीं है, ठीक है। देखिए आपके लिए प्यार है, इमोशंस है, रिस्पेक्ट है, लेकिन आप में जो ईगो आया है वो कब कमेगा? आपके पार्टनर कहना चाहते हो, हो सकता है आप उन्हें अटेंशन ना दे रहे हो, भाव दे, मतलब होता है ना, भाव नहीं देना, पैम्पर नहीं करना, तो कुछ व्यूअर्स आप में ऐसी एनर्जी आई है। हो सकता है व्यूअर्स कुछ आप लोग की जॉब अच्छी हो, गवर्नमेंट जॉब हो या अच्छी पर्सनालिटी हो, ठीक है। हो सकता है आपने इन्हें कंट्रोल करने की कोशिश की है, आप अपने लाइफ में करियर, फाइनेंस, अपने हेल्थ पे फोकस कर रहे हो, ठीक है। आप कहीं ना कहीं अपने आप को चेंज किया है, ठीक है, और आप उनसे फाइट करते हो। क्यों करते हो? क्यों उन्हें कंट्रोल करते हो? क्यों उन्हें मैनिपुलेट करते हो? वो आपके लिए पैशनेट हैं, वो आपसे प्यार करते हैं, ये कहना चाहते हैं। वो आपसे प्यार करते हैं, आपके लिए लोगों से फाइट कर रहे हैं, अपने पेरेंट्स से, रिलेटिव से, फैमिली मेम्बर से गुस्सा कहीं भी उतारे हैं आपके पार्टनर, बट ये आपसे प्यार करते हैं, आपके लिए रोमांटिक्स फीलिंग्स, अट्रैक्शन सब महसूस कर रहे हैं, लेकिन आप उन पर फोकस नहीं कर रहे हो, आप अपने लाइफ में फोकस कर रहे हो। या आपके अंदर लीडरशिप की क्वालिटी है या आपकी अच्छी जॉब है, ठीक है। कुछ व्यूअर्स आपकी अच्छी जॉब भी मुझे दिखाई दे रही है, लेकिन यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि आप पेंटिकल्स पे बहुत फोकस कर रहे हो। अगर आपकी हेल्थ इशू चल रही है या हेल्थ इशू से आप गुजर रहे थे या आपकी रिकवरी हो रही है, तो कहीं ना कहीं आप अपने हेल्थ पे ध्यान दे रहे हो, अपने अबंडेंस पे ध्यान दे रहे हो, अपने फ्यूचर के बारे में सोच रहे हो। आज में आप जीना चाहते हो लेकिन फ्यूचर की भी प्लानिंग कर रहे हो, ठीक है। तो उनको ऐसा लग रहा है कि आप आजकल ज़्यादा अपने आप पर फोकस हो, या आप अच्छे पैसे कमा रहे हो, या अपनी पर्सनालिटी पे फोकस कर रहे हो, या फिर आप कोशिश कर रहे हो कि आपका करियर, आपका जॉब, आपका बिजनेस कैसे आगे बढ़े। कुछ व्यूअर्स आप अपने आप को योगा, एक्सरसाइज, जिम जाना, कुछ व्यूअर्स आप ऐसे भी कर रहे हो, ठीक है। लेकिन ये फाइटिंग से डरते हैं, वो आपसे फाइट नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि आपकी फाइटिंग इनको बहुत ट्रिगर करती है, ठीक है। लेकिन वो चाहते हैं कि आप उन्हें कंट्रोल ना करें, उनकी फीलिंग्स को समझें। हाँ, ये डरते जरूर हैं क्योंकि अभी ये चुप हो सकते हैं, खामोश हो सकते हैं, लेकिन the fool की एनर्जी है कि ये पर्सन आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं और आपसे यूनियन चाहते हैं। कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर हस्बैंड वाइफ हो तो वहाँ जस्टिस की एनर्जी है, ठीक है। और यहाँ पे आपके अंदर स्ट्रेंथ आने वाला है, मैंने पहले भी बोला था डियर, स्ट्रेंथ आ रहा है और इन्फिनिटी का साइन देखिए, तो कुछ व्यूअर्स आपके तरफ स्ट्रेंथ भी आ रहा है। तो ये the fool की एनर्जी में है, ये इस वक्त डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, इन्हें जस्टिस और न्याय करना है, इनके मन में कुछ ऐसी बातें चल रही हैं, ठीक है। तो आपके पर्सन हर हाल में आपको पाना चाहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अगर कंपैरिजन किया जाए तो आज में कल में आप में काफ़ी चेंजेस आए हैं, लेकिन वो थोड़ा सा डरते इसलिए कि आप उन्हें कंट्रोल करोगे, ठीक है। लेकिन कुछ व्यूअर्स आपके पार्टनर आपके लिए पैशनेट हैं, रोमांटिक फीलिंग्स, फिजिकल अट्रैक्शन, चाहत, प्यार, गले से लगाना, लेकिन इनके लाइफ के जो प्रॉब्लम्स हैं उनको मैं कैसे समझाऊं और तुम्हें कैसे बताऊं। मन के पावर को ये बढ़ाने वाले हैं, लेकिन कुछ ना कुछ फ्यूचर प्लानिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो देखिए डियर, यहाँ भी आप देख रहे हो किस तरह से फाइटिंग हो रही है। तो आपके पार्टनर को भी हमेशा या बिजनेस किया है, चाहे ऑफिस हो या फैमिली मेम्बर्स हो या रिलेटिव हो, वो भी चुप नहीं बैठते, उनकी भी फाइटिंग होती रहती है। और ये आपसे जब मिलते हैं तो आपसे प्यार चाहते हैं, और आपका बदला हुआ रूप ना इनको कहीं ना कहीं ट्रिगर करता है और मजबूर कर देता है अपने आप से फाइट करने के लिए। तो आपके पर्सन आपके साथ जुड़ना चाहते हैं, प्यार करना चाहते हैं, लेकिन आप उनसे फाइट ना करो। लेकिन आपका बदलता हुआ रूप कहीं ना कहीं उनको कुछ मजबूर कर रहा है डियर। लेकिन आपको खो नहीं सकते हैं, आपको खो नहीं सकते हैं, आपको भुला नहीं सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात कि आपको लेकर ये कहीं ना कहीं फ्यूचर प्लानिंग जरूर कर रहे हैं। तो ये है आपके पार्टनर की एनर्जी, उनकी फीलिंग्स आपके लिए। आपका बदला हुआ रूप इनको ट्रिगर कर रहा है, लेकिन ये मजबूर है, लेकिन फ्यूचर प्ला-, प्लानिंग ये जरूर कर रहे हैं। वीडियो अच्छी लगे डियर तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much and God bless you.